हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। 2024 में अर्धवार्षिक परीक्षा देने वाले जितने भी छात्र हैं, आज आप सभी के लिए कक्षा 10 के विज्ञान का पेपर लाए हैं। इस पेपर का आप हल देखें और इस पेपर को एकदम तैयार करके आप अपनी अर्धवार्षिक परीक्षा देने जाएं। देखिए, यह आपके सामने तो रियल पेपर है, ठीक है। ये एक स्कूल में पूछा जा चुका है और यही पेपर आप सभी के स्कूलों में आने वाला है। देखिए, आपको जब ये प्रश्न पत्र मिलेगा तो ये विज्ञान का जो पेपर है टोटल सत्तर नंबर का रहने वाला है। अब यहाँ पे कुछ इसके निर्देश दिए गए हैं, इस निर्देश को बता देते हैं, इसके बाद सारे प्रश्नों को आप सभी को बताएंगे, ठीक है। इसके देखिए निर्देश क्या है कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट प्रश्न परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया गया है और जो यहाँ पर निर्देश दिया गया है यही बोर्ड के एग्ज़ाम जब आप देने जाएंगे ना तो यही निर्देश आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो इस निर्देश को यहीं पे आप देख लीजिए। पहला निर्देश क्या दिया रहता है कि प्रश्न पत्र दो खंडों, खंड अ और खंड ब में विभाजित है। खंड अ तथा खंड ब तीन उपखंडों में क, ख, ग में विभाजित किया गया है। प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके निर्धारित अंक दिए गए हैं कि कौन सा प्रश्न कितने नंबर का रहने वाला है। सभी प्रश्न आपको करना एकदम अनिवार्य है, ठीक है। इस प्रकार से निर्देश आपको बोर्ड के एग्जाम में भी देखने के लिए मिलेगा। खंड अ है जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न आपको दिया गया है, जिसमें पहला स्टार्ट होता है उपखंड क। उपखंड क में आपके भौतिक विज्ञान के प्रश्न पूछे जाएंगे। और यहाँ पे देखिए एक गुणे बीस का मतलब होता है कि बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का रहने वाला है। इस प्रकार जो बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा टोटल बीस नंबर का आपका रहेगा। यहाँ पे देखिए आपका पहला प्रश्न, दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब बनता है। ऑप्शन है रेटिना पर बनेगा, रेटिना के आगे बनेगा, रेटिना के पीछे बनेगा, कहीं नहीं बनेगा। देखिए आप दूरदृष्टि दोष हुआ, एक निकट दृष्टि दोष हुआ, इस प्रश्न को एकदम आप याद कर लीजिए, आपको यही पेपर में देखने के लिए मिलेगा। देखिए दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि पहले यहाँ पे देखिए कुछ बातें आपको बता देते हैं। दूरदृष्टि दोष में आपका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा, तो देखिए कहाँ पे बनता है, ये रेटिना के पीछे बनता है। पहले यही बता देते कि रेटिना के पीछे बनेगा, रेटिना के पीछे बनेगा। ये दूरदृष्टि दोष में कहाँ पे प्रतिबिंब बनेगा, रेटिना के पीछे, तो इसका सही जवाब सवाल ऑप्शन सही हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कुछ बात बताते हैं आपको। दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर की वस्तु आपको दिखाई देती है। देखिए पर दूर लिख लीजिए, दूर की वस्तु तो आपको दिखाई देगी, लेकिन निकट की वस्तु जो रखा रहेगा आपका वही दिखाई नहीं देता है। तो इस प्रकार के दोष को दूरदृष्टि दोष कहते हैं।
दूरदृष्टि दोष को यदि दूर करना है, यहाँ पे सभी पॉइंट को देख लीजिए, दूर करना है तो आपको उत्तल लेंस का प्रयोग करना पड़ेगा। कौन से लेंस का? उत्तल लेंस का प्रयोग करना पड़ता है। तो इस ये पॉइंट जो बताया एकदम याद रखिए कि दूरदृष्टि दोष को दूर करना है तो उत्तल लेंस, और दूरदृष्टि दोष में होता क्या है कि दूरदृष्टि दोष में दूर की वस्तु दिखाई देती है लेकिन निकट की वस्तु दिखाई नहीं देती है। इसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है दूरदृष्टि दोष में? तो रेटिना के पीछे बनता है। देखिए रेटिना के पीछे का मतलब क्या होगा कि ये लेंस होता है ना, ये मानव का नेत्र होता है, मान लीजिए ये होता है रेटिना, बनना चाहिए प्रतिबिंब यहाँ पे, लेकिन यह ना बन के इसके पीछे यहाँ पे प्रतिबिंब बनने लगता है ना, तो ये होता है रेटिना के पीछे होता है। इस पॉइंट को आप जरूर ध्यान दीजिएगा। अगला देखिए, एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी होगी जिसकी वक्रता त्रिज्या दिया है बत्तीस। वक्रता त्रिज्या मतलब होता है आर का मान दिया है। देखिए इसमें संबंध क्या होता है कि फोकस दूरी एफ बराबर होता है आर बाई टू, यानी वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। अब यहाँ पे देखिए आपकी वक्रता त्रिज्या दिया है बत्तीस और बटा में दो कर लीजिए, कितना आ जाएगा सोलह सेंटीमीटर। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए जिस प्रश्न का आंसर आपको आ रहा है ना, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और वीडियो के लास्ट में आप ये बताइएगा कि बीस बहुविकल्पी प्रश्नों में से आपको कितने प्रश्न आपको आ रहे थे, कमेंट आप जरूर कीजिएगा, ठीक है। देखिए अगला, एक अवतल लेंस द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, यानी कि यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आंसर देते समय ध्यान दीजिए कौन सा लेंस पूछा है, अवतल लेंस। देखिए अवतल लेंस के जो द्वारा आपका प्रतिबिंब बनता है, पहले नंबर तो अवतल लेंस के द्वारा आभासी बनता है। कैसा प्रतिबिंब बनेगा, आभासी बनेगा। फिर इसके बाद ये सीधा बनता है, कैसा प्रतिबिंब बनता है, सीधा बनता है। साथ में कैसा प्रतिबिंब बनता है, ये छोटा बनता है। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा, अवतल लेंस के द्वारा आभासी, सीधा और छोटा प्रतिबिंब बनता है। ऑप्शन में देखिए, देखिए आभासी, सीधा, वस्तु से छोटा, तो इसका सही जवाब ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में दिए गए माध्यमों में प्रकाश की चाल न्यूनतम होती है। ठीक, अब यहाँ पे क्या पूछा है, प्रकाश की चाल, तो प्रकाश की चाल न्यूनतम किसकी होगी? अब ऑप्शन दिया है हीरा, जल में, कांच में या केरोसिन में। देखिए प्रकाश की जो चाल होता है माध्यम के ऊपर निर्भर करता है, तो आपको पता होगा प्रकाश की चाल सबसे अधिक किस में होती है। यहाँ पे देखिए अधिक, अधिक जो होता है आपका निर्वात में होता है, निर्वात में आप सभी को पता होगा अधिक जो होता है निर्वात कहिएगा या वायु कहिएगा, इसमें अधिक होता है। तो इसका मतलब हुआ कि सबसे कम किस में होता है, तो ठोस में प्रकाश की चाल सबसे कम होता है। इसमें सबसे ज़्यादा ठोस कौन सा है, देखिए जल भी है, केरोसिन भी है, कांच भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको पता होगा सबसे ज़्यादा ठोस पदार्थ माना जाता है वो हीरा को माना जाता है। तो इसलिए इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रकाश की चाल न्यूनतम किस में होगा, अ वाला, लेकिन अधिकतम पूछता तो निर्वात या वायु ऑप्शन लगाते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, दर्पण की फोकस दूरी एफ तथा वक्रता त्रिज्या आर में संबंध है। अभी आपको सवाल देखिए यहाँ पर कराए भी हैं, तो एफ इक्वल टू क्या होता है, आर बाई टू होता है। अब देखिए इस संबंध में कहीं फार्मूला दिया, कहीं नहीं दिया है, तो आप यहाँ पे आर का दो का इधर गुणा कर लेते तो क्या हो जाएगा, टू एफ बराबर आर हो जाएगा। यानी वक्रता त्रिज्या जो होता है फोकस दूरी का दुगना होता है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा होगा आप सभी को। अगला नंबर देखिए कि उत्तल लेंस के लिए सत्य कथन आपको बताना है कि उत्तल लेंस के लिए सत्य कथन क्या है। ऑप्शन देखिए, देखिए यह बीच में मोटा होता है, यह किनारों पर पतला होता है, यह बीच में से पतला होता है, अ एवं ब दोनों होता है। देखिए पहले तो उत्तल लेंस आप बनाए, देखिए उत्तल लेंस आप सभी को पता कैसे बनता है, इस प्रकार से उत्तल लेंस बनता है। ये बताइए कि जब ये किनारा जो है, ये किनारा जो यहाँ पे क्या है, पतला है, किनारे पे क्या है, पतला, लेकिन ये बीच में कैसा है, बीच में आपका मोटा है। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि जो उत्तल लेंस होता है बीच में मोटा होता है, किनारे पर पतला होता है। ऑप्शन देखिए, यह बीच में से मोटा होता है, सही बात है। यह किनारे पर से पतला होता है, यह भी सही है। यह बीच में से पतला होता है, यह कथन गलत है। इसका मतलब अ और ब दोनों ऑप्शन सही है, अ और ब, यानी कि इसका सही जवाब क्या लगाएंगे आप, द वाला ऑप्शन सही लगा देंगे। अगला देखिए, आसमान का रंग नीला दिखाई देता है। देखिए आसमान का रंग नीला क्यों दिखाई देता है, तो जो प्रकाश की किरणों को फैलाने का काम करता है उसी के कारण क्या होता है, आपका आसमान नीला दिखाई देता है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन पढ़िए, प्रकाश के परावर्तन के कारण, प्रकाश के अपवर्तन के कारण, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। तो आसमान का जो रंग नीला दिखाई देता है वो याद रखिएगा, प्रकाश का जो प्रकीर्णन होता है ना उसके कारण क्या होता है, आपका आसमान का रंग नीला दिखाई देता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब स वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, उपखंड ख। अब यहाँ उपखंड ख में आपके रसायन विज्ञान के सभी प्रश्न आपके प्रारंभ होते हैं। देखिए यहाँ पे प्लास्टर ऑफ पेरिस में कितने अणु क्रिस्टल जल के होते हैं, या क्रिस्टल जल का अणु बताना है। तो देखिए पहले आप नंबर आपको तो पता होना चाहिए कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला क्या होता है। तो देखिए यहाँ बताते हैं, C A S O four calcium half H two होता है, ये फार्मूला होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का। यहाँ जल का अणु कितना है, एक बटा के दो, और एक बटा के दो का मतलब होता है आधा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्लास्टर ऑफ पेरिस में कितने अणु, अ, क्रिस्टल जल के होते हैं, जल के अणु कितने होते हैं, तो आधा भाग जल का होता है। इससे आप याद रखिएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न देखिए, Z N plus H two S O four, Z N S O four plus H two ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है। छात्रों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो ना तो एक लाइक आप जरूर कर दिया कीजिए, ठीक है, इसलिए कि आपको बहुत मेहनत से पेपर बताते हैं और सभी प्रश्नों का आपको सटीक आंसर बताते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए जेड एन जो है H two S O four में से क्या कर रहा है, एच टू हाइड्रोजन के क्या कर, क्या कर दे रहा है, यहाँ से विस्थापित कर दे रहा है और Z N S O four के साथ आ जा रहा है। यानी कि जिंक जो होता है क्या होता है, हाइड्रोजन ज़्यादा सक्रियताशील होता है, इसलिए जिंक क्या करेगा, हाइड्रोजन को वहाँ से विस्थापित करेगा। यहाँ पे कौन सा अभिक्रिया हो जाएगा, विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। ऑप्शन देख लीजिए कौन सा अभिक्रिया होगा, विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। क्यों होगा कि जेड एन जो है हाइड्रोजन को यहाँ से उसके स्थान से विस्थापित कर लिया, हटा दिया है और उसका स्थान जेड एन खुद स्वयं स्थान ग्रहण कर लिया है। तो इस प्रकार से बन जाता है Z N S O four plus H two. तो हाइड्रोजन को विस्थापित करने का मतलब हुआ कि ये विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित अभिक्रिया में अपचायक पहचान कर लिखिए। देखिए अपचायक मतलब होता है ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण से मतलब समझिए, इसलिए कि आप ऑक्सीकरण पढ़ेंगे, अपचायक का मतलब होता है ऑक्सीकरण। एक होता है अपचयन, क्या होता है अपचयन। इस अपचयन को ऑक्सीकरण, ऑक्स, ऑक्साइड कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, देखिए यहाँ पे अपचयन का मतलब हुआ, अरे अपचायक का मतलब होता है ऑक्सीकरण, और ऑक्सीकरण का मतलब क्या होता है आप सभी बताइए। ऑक्सीकरण का मतलब होता है कि ऑक्सीजन की वृद्धि। तो देखिए यहाँ पे F E two O three, three C O two F E plus three C O two. यहाँ पे देखिए यहाँ पे आयरन के क्या हो रहा है, ऑक्सीजन की कमी हो रहा है। क्या हो रहा है, ऑक्सीजन की कमी हो रहा है। यहाँ अपचायक क्या हो जाएगा, यह अपचायक के कार्य ये आयरन कर रहा है। क्या कर रहा है यहाँ पे, आयरन। तो यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, एफ ई। यहाँ अपचायक एक पहचान के लिए अपचायक कौन है यहाँ पे, एफ ई है। ठीक है, आप याद रखिएगा इसे। अगला प्रश्न देखिए, धावन सोडा का रासायनिक सूत्र आपको लिखना है कि धावन सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो धावन सोडा का रासायनिक सूत्र होता है N A two C O three dot ten H two होता है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। धावन सोडा का मतलब होता है कपड़ा धोने वाला सोडा। तो कपड़ा धोने वाला सोडा का रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा, N A two C O three dot ten H two. यहाँ पे याद रखिएगा इस ऑप्शन को, ये होता है खाने वाला सोडा, खाने वाला सोडा। ठीक है, इसके साथ में याद क्या रखेंगे आप, इसी को आप क्या कहते हैं, खाने वाला सोडा को बेकिंग सोडा के नाम से भी जानते हैं, बेकिंग सोडा के नाम से भी जाना जाता है। इसी को सोडियम बाइकार्बोनेट के नाम से भी जाना जाता है। इन सभी नामों को आप जरूर याद रखिएगा। यह आपके सामने सबसे इंपॉर्टेंट है। यह होता है ब्लीचिंग पाउडर। क्या होता है, आप लोग ब्लीचिंग पाउडर सुनेंगे ना, ब्लीचिंग पाउडर, ये होगा ब्लीचिंग पाउडर, या इसी का एक अन्य नाम है विरंजक चूर्ण। क्या होता है, विरंजक चूर्ण होता है। ठीक है, तो आप इसे C O C A O C L two क्या जानते हैं, ब्लीचिंग पाउडर के नाम से या विरंजक चूर्ण के नाम से भी जानते हैं। ये होता है N A O S, sodium hydroxide बोलते हैं। ये होता है कास्टिक सोडा का फार्मूला, किसका होता है, कास्टिक, कास्टिक सोडा।
कास्टिक सोडा, ठीक है। तो सभी प्रश्नों के बारे में आप सभी को बता दिए, इसे जरूर आप याद रखिए। अगला देखिए, निम्न में से अक्रिय तत्व है। अक्रिय मतलब जो होता है कि कोई किसी दूसरे तत्व के साथ में क्रिया नहीं करता है, उसे क्या बोलते हैं? अक्रिय तत्व बोलते हैं, ठीक है। तो अक्रिय तत्व में क्या हो जाएगा? आपके अठारहवें वर्ग के जितने भी तत्व हैं अक्रिय तत्व कहलाते हैं, जिसे निष्क्रिय तत्व या नोबल गैस के नाम से भी जाना जाता है। तो अक्रिय तत्व में क्या हो जाएगा? हीलियम क्या हो जाएगा आपका? अक्रिय तत्व हो जाएगा, ठीक है। इसलिए कि हीलियम जो होता है किसी भी दूसरे तत्व के साथ में कोई क्रिया नहीं करता है, इसीलिए यह क्या होता है? अक्रिय तत्व कहलाता है। जबकि लिथियम हो गया, आयरन हो गया, सोडियम दूसरे तत्वों के साथ में तीव्र गति से क्रिया करते हैं। अगला देखिए यहाँ पे ऑक्सीकरण की, ऑक्सीजन की संयोजकता कितनी होती है? तो इसे याद रखिएगा कि ऑक्सीजन की जो संयोजकता होती है दो होती है। ऑक्सीजन की संयोजकता कितना होता है? दो होता है, ठीक है। अगले प्रश्नों को देखिए यहाँ पे, यहाँ सब प्रारंभ होता है आपका जीव विज्ञान के सभी प्रश्न देख लीजिए यहाँ पे। स्वपोषी पोषक के लिए आवश्यक है, है? स्वपोषी मतलब क्या होता है? जो भोजन अपना स्वयं बनाए, जैसे पेड़ पौधा हुआ। अब पेड़ पौधे के लिए क्या क्या आवश्यकता है अपना भोजन बनाने के लिए? कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता और जल की भी आवश्यकता पड़ता है, क्लोरोफिल की आवश्यकता पड़ता है, सूर्य के प्रकाश की भी आवश्यकता पड़ता है। इन सभी की उपस्थिति में ही पेड़ पौधे जो होता है अपना भोजन बनाते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब डबल ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी होगा। अगला देखिए, यकृत स्रावित करता है, यानी यकृत क्या स्रावित करता है? लार, जठर रस, अग्न्याशय रस या पित्तरस। तो आप सभी को ये प्रश्न कई बार करा चुके हैं। यकृत जो स्रावित करता है पित्तरस स्रावित करता है, तो इसका सही जवाब डबल ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, एक अणु ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण से कितने एटीपी के अणु प्राप्त होते हैं? तो ग्लूकोज का फार्मूला क्या होता है? तो देखिए ग्लूकोज का होता है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ये ग्लूकोज का फार्मूला होता है। इसके ऑक्सीकरण जब होगा तो कितने एटीपी की ऊर्जा प्राप्त होती है? तो वो होता है आपका अड़तीस एटीपी अणु ऊर्जा प्राप्त होती है। अगला देखिए, मनुष्य के हृदय में प्रकोष्ठों यानी वेश्मों की संख्या होती है, एक होता है, तीन होता है, चार होता है या छः होता है। तो हृदय में जो प्रकोष्ठों की संख्या होता है याद रखिएगा टोटल कितने होते हैं? चार होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ब वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए कि पादपों में जल एवं खनिज लवण कौन सा ऊतक पौधों के विभिन्न अंगों में पहुंचाता है? देखिए जल की बात हमेशा कहें, जल की बात कहेगा पेड़ पौधों में कौन ले जाने का काम करता है, तो वो होता है जाइलम। और याद कैसे रखेंगे? देखिए देखिए इसका सही जवाब तो वो होगा। इसको याद कैसे रखेंगे? देखिए यहाँ ज ले लीजिए और यहाँ से ल ले लीजिए और दोनों मिलकर क्या हो जाएगा? जल हो जाएगा। यानी कि जल का वहन कौन करता है? जाइलम करता है। इसके साथ में याद रखिएगा ये खाद्य पदार्थ का वहन करता है। पेड़ पौधों में खाद्य पदार्थों का वहन कौन करता है? यानी कि खाद्य पदार्थों को ले जाने का काम कौन करता है? वो फ्लोएम होता है। तो दोनों प्रश्नों को आप जरूर याद रखिए, बहुत पेपर में आप सभी के आता है।
अगला प्रश्न देखिए कि मनुष्य में वृक्क किस अंग तंत्र का भाग है? वृक्क क्या है? एक उत्सर्जी अंग होता है, यानी कि जो अवशिष्ट पदार्थ होते हैं उसको शरीर से निकालने के बाहर काम कौन करता है? वृक्क करता है। तो एक उत्सर्जी अंग है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, पराग कोश में होता है, पेड़ पौधे का जो होता है उसके भाग होता है पराग कोश, बाह्यदल, ठीक है, बीजांड, परागण, ये सब होता है। लेकिन ये पराग कोश में होता क्या है? तो पराग कोश में याद रखिएगा पराग कण होता है। क्या होता है? पराग कण। तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पराग कोश में क्या होता है? तो पराग कण होता है। ये था आपका 20 बहुविकल्पी प्रश्न। आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कि आपके 20 बहुविकल्पी प्रश्नों में से कितने प्रश्न आपके सही हुए। सभी प्रश्नों को आपको एकदम डिटेल में बताएं हैं, तो इन सभी प्रश्नों को एकदम आप तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, अब यहाँ से प्रारंभ होता है वर्णनात्मक प्रश्न, जिसमें उपखंड का है, जिसमें भौतिक विज्ञान के सभी प्रश्न हैं। जितने भी प्रश्न आपको बताएंगे इन सभी प्रश्नों को आप जरूर पढ़ लीजिएगा। देखिए क्या है कि निकट दृष्टि दोष किसे कहते हैं, इस दोष का निवारण किस प्रकार से किया जाता है, किरण आरेख द्वारा स्पष्ट कीजिए। टोटल चार नंबर का। लेकिन निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि निकट की वस्तु तो आपको दिखाई देती है, लेकिन दूर की वस्तु जब दिखाई नहीं देती है तो उसे कहा जाता है निकट दृष्टि दोष। निवारण कैसे करेंगे? तो आपको पता है कि निकट दृष्टि दोष को निवारण करने के लिए आप अवतल लेंस, यानी जो चश्मा होता है ना, उसमें अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, ठीक है, इसे आप जरूर याद रखिएगा। अगला देखिए, अवतल दर्पण के ध्रुव व फोकस दूरी के मध्य रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनने का कारण आरेख, किरण आरेख दिखाना है कि ध्रुव और फोकस के बीच में यदि प्रतिबिंब वस्तु को रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा, इसको आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। अगला देखिए, प्रकाश के अपवर्तन के नियम बताइए। प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम है, आप सभी को पता है। क्या पता है कि जैसे ये एक आपका तल होता है, इस पे क्या होता है, अपवर्तन है ना, यहाँ पे देखिए अपवर्तन, तो आप कलई नहीं कीजिए, इस तरह रहेगा, ये अभिलंब होता है, ये प्रकाश किरण ऐसे आ जाएगा। जब प्रकाश किरण किसी तल पर आपतित होती है तो अपवर्तित होने से अपने मार्ग से विचलित हो जाता है, ठीक है, यानी आपतित किरण, अभिलंब, अपवर्तित किरण तीनों एक ही पॉइंट पे यहाँ पे होता है। एक नियम हो जाएगा। दूसरा नियम कि आपतन कोण और परावर्तन कोण का जो अनुपात होता है, यानी कि क्या होता है, यहाँ पे आई होता है, यहाँ पे आर होता है, उसका अनुपात क्या होता है, दोनों का अनुपात नियतांक होता है। यह होता है प्रकाश के अपवर्तन का नियम। इस प्रश्न को जरूर आप तैयार कीजिएगा। अगला देखिए, मानव नेत्र के प्रमुख भागों का उल्लेख कीजिए, जैसे कार्निया क्या है, आइरिस क्या है, ठीक है, पुतली क्या है, रेटिना क्या है, ये मानव नेत्र के भाग है ना, इसका क्या करना है आपको वर्णन करना है। या अथवा हम देखिए दिया है कि तीन सेंटीमीटर फोकस दूरी, फोकस सॉरी तीन सेंटीमीटर के वस्तु उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष के लंबवत रखी है। लेंस की लेंस की फोकस दूरी 30 सेंटीमीटर और लेंस की वस्तु की दूरी तीस, दस सेंटीमीटर और प्रतिबिंब की स्थिति, आकार, प्रकृति के बारे में बताना है। इस सवाल को भी आप हल कर सकते थे। अब उपखंड ख स्टार्ट होता है जिसमें रसायन विज्ञान के प्रश्न है। देखिए रसायन विज्ञान के कैसे कैसे प्रश्न है और कैसे याद रखना है। पहला, पांचवा, मेंडलीफ की आवर्त सारणी की सीमाएं लिखिए, यानी मेंडलीफ की आवर्त सारणी की क्या सीमाएं थी, ये दो नंबर का प्रश्न रहेगा। छठवां, निम्न आकृतियों अभिक्रियाओं में संतुलन समीकरण लिखिए कि इसका संतुलन समीकरण कैसे आप बनाएंगे। जैसे आपको संतुलित समीकरण करना बताया गया है, K B R plus B A I two K I plus B A B R two, यानी कि इसमें अणुओं की संख्या, आप सब परमाणु की संख्या दोनों साइड देखेंगे बराबर है कि नहीं। जैसे देखिए बी आर यहाँ पे एक है लेकिन यहाँ पे बी are to है, तो यहाँ पे दो डायरेक्ट ले लीजिएगा। जब दो लेंगे तो दो बी are to हो जाएगा। यहाँ पे अब देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे के दो हुआ तो के दो करने के लिए यहाँ पे आपको दो लेना पड़ेगा, दो यहाँ पे ले लिए। अब देखिए बराबर करके देख लीजिए, देखिए पोटेशियम दो है, ये दो के है, बी आर दो है तो बी आर दो है, बी ए एक है तो यहाँ पे बी ए एक है, आई टू दो है तो आई टू दो। तो सभी देखिए इसमें परमाणु की संख्या दोनों साइड ना, दोनों साइड बराबर हो गया। ये होता है संतुलित रासायनिक समीकरण। इसी प्रकार से आप इसे भी बराबर कर लीजिएगा, B S C L two plus K two S O four, B S O four plus K C L बराबर कर लीजिएगा, हो जाएगा ना आपसे आप। चलिए देखिए अगला, निम्न अभिक्रियाओं में उपचयित तथा अपचयित पदार्थों की पहचान कीजिए कि इसमें उपचयित कौन है और अपचयित कौन है। इस प्रश्न को तैयार कीजिए, दो नंबर का रहने वाला है। अगला देखिए, परमाणु क्रमांक 16 वाले तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आवर्त सारणी में स्थान एवं उसके हाइड्राइड का सूत्र लिखिए, ठीक है। यानी कि इसका परमाणु क्रमांक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करना कैसे किया जाता है, दो आठ छः आठ दो दस सोलह, ऐसे आपको क्या करना है, इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास करना रहता है। अगला देखिए, धावन सोडा बनाने की विधि, रासायनिक समीकरण तथा इसके उपयोग भी लिखिए। धावन सोडा का भी समीकरण बनाए, बताएं, क्या बताए थे आपको, N A C O three dot ten H two O, यही बताया गया था ना, ठीक है। यहाँ पे एन ए टू रहता है, C O three dot ten H two, अभी ये बताए थे आपको। अथवा में देखिए, एक विलयन में एच प्लस की मात्रा इतना है, विलयन का पी एच मान ज्ञात कीजिए। विलयन की प्रकृति क्या है, लाख दस पे टू जीरो दशमलव तीन जीरो वन जीरो शुद्ध जल एवं एच टू एस ओ फोर विलयन का पी एच मान ज्ञात करना है कि एच टू एस ओ फोर का विलयन का जो पी एच मान होता है कितना होता है। इस सवाल को अभी एक बार देख लीजिएगा। अगले प्रश्नों को देखिए, जीव विज्ञान से कैसे कैसे प्रश्न आपसे पूछे जाने वाले हैं। उपखंड ग, जीव विज्ञान के सभी प्रश्नों को आप एक बार जरूर देखिए। पहला है कि मनुष्य में दांत कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्येक का नाम लिखिए। तो दांत चार प्रकार के होते हैं, कृंतक, ठीक है, इस तरह कृंतक होता है, रदनक होता है। इस प्रकार से दांत के चारों प्रकार को याद जरूर कर लीजिएगा।
प्रकाश संश्लेषण की परिभाषा दीजिए तथा इसका एक महत्व लिखिए, तो आप महत्व भी लिख लीजिएगा, प्रकाश संश्लेषण की परिभाषा याद कर लीजिएगा। अलैंगिक एवं लैंगिक जनन में क्या अंतर होता है, इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिए कि लैंगिक जनन क्या होता है, अलैंगिक जनन क्या होता है, इसमें मुख्य अंतर क्या होता है वो आपको बताना रहता है। वाष्प उत्सर्जन किसे कहते हैं, वाष्प उत्सर्जन का महत्व स्पष्ट कीजिए, टोटल तीन नंबर का रहता है। अगला है कि रुधिर की संरचना तथा कार्यविधि का वर्णन कीजिए, टोटल तीन नंबर का यह भी प्रश्न आपका रहेगा। हृदय का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए, बनाकर इसकी संरचना का वर्णन कीजिए। दोहरे रुधिर परिसंचरण का महत्व बताइए, टोटल ये छह नंबर का रहता है। अगला प्रश्न देख लीजिए कि पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का नामांकित चित्र बनाकर इसके विभिन्न भागों का वर्णन कीजिए। पुष्प में निषेचन के उपरांत होने वाले परिवर्तन का वर्णन कीजिए। ठीक है, ये था आपका संपूर्ण पेपर। जितने भी प्रश्न बताएं सभी प्रश्नों को एक तैयार कर लीजिए। किसी भी प्रश्न में आपको डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।